एक किसान की बहुती सुन्दर बेटी थी, एक नजवान लरका उस किसान की बेटी से साधी की इक्षा लेकर किसान के पास आया, उसने किसान की बेटी से साधी करने की इक्षा जताई, किसान ने उसकी और देखा और कहा यूबक तुम छेत में जाओ, मैं एक एक करके तीन बैल छोड़ने वाला, यदि तुम तीनों बैलों में से किसी एक के भी पूछ पकर लो, तो मैं अपनी बेटी के सारी तुम से करा दूँगा, नौजवान लरका इस असान सत को सुनकर खूस हो गया, और खेतों में बैलों की पूछ पकरने की मुठा लेकर खारा हो गया, किसान खेत में इस्तित घर का दर्वाजा खोल दिया, तभी एक बहुत बड़ा और खत्रानाक बैल उसमें से निकला, नौजवान ने ऐसा बैल पहले कभी नहीं देखा था, अतो उसे डर कर नौजवान ने निर्णने लिया, कि वह अगले बैल का इंतिजार करेगा, और वह एक तरफ हो गया, जिससे बैल उसके पास से होकर निकल गया, दर्वाजा फिर खुला, अश्चर जनक रूप से इस बार पहले से भी बड़ा और भैंकर बैल निकला, नौजवान ने सोचा कि इससे तो पहला वाला बैल ठीक था, फिर उसने एक और होकर बैलों को निकल जाने दिया, दर्वाजा तिसरी वर खुला, नौजवान के चीरे पर मुस्कान आ गई, इस बार एक छोटा और मरियल बैल निकला, जैसे ही बैल नौजवान के पास आने लगा, नौजवान ने उसकी पूछ पकरने के लिए मुठा बना ली, ताकि उसकी पूछ सही समय पर पकर सके, पर या क्या, उस बैल के तो पूछी नहीं था, दोस्तो हर एक इंसान की जिंदगी अफसरों से भरी होई है, कुछ सरल है, कुछ कठी, पर अगर एक बार अफसर गवा दिया तो फिर वह अफसर दोवारा नहीं मिलेगा, अतक हमेशा प्रथम अफसर को हासल करने का पर्यास करना चाहिए, दोस्तो अगर ये वीडियो अच्छे लगी हो, तो लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, जय भाराद